हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर अभिलाशा आरके पटेल पीजी आरवेद प्योजनम कोचिंग क्लासिस भूपाल से आज ही क्लास में हम एक बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक आमवाद को पढ़ने वाले हैं अभी आपके जो पीसी के इंटर्व्यू आने वाले हैं स्पेशली MPPSC और अधर स्टेट की PSC कुछ का इंटर्व्यू हो चुका है कुछ के बचे हुए हैं तो आपने ही रिकमेंड किया था आमवाद पढ़ने को स्पेशली इंटर्व्यू के परपस हैं तो देखिए इंटर्व्यू में अधिकतर किस तरीके के कॉस्टन आप से पू सबसे ज़्यादा देखने को में पक्षाघाग के पेशन इसलिए आज ही क्लास में मैंने वही टॉपिक लिया है तो देखो इंटर्व्यू में आपसे ट्रीट्मेंट के उपर कुछन पूछा जाएगा कि आमवाद में किस प्रकार का ट्रीकमेंट करते हैं जसे मेरा MD पंच कर्मा पर फोकस करके बाकी सभी लोग जनरल लोग जो होते मैडिसिन के उपर फोकस करते हैं या फिर पंच कर्मा मैं दोनों एसपेक्ट से आपको यहां पर समझाने वाली ही तो देखिए ट्रीट्मेंट डारेक्ट हमको याद नहीं करना क्योंकि हमारा जो आयरविदा होता है बुक किस एसपेक्ट पर काम करता है किसी भी डिसीज पर उसकी संप्रापती पर काम करता है सिम्टमेटिक ट्रीट्मेंट नहीं किया जाता यहां पर क्या किया जाता है दोशों का ट्रीट्मेंट किया जाता है ठीक है मॉडन साइंस क्या होता सिम्टमेटिक ट्रीट्में किन से होता है और किन चीजों का प्याद कर देंगे तो नहीं होगा ठीके तो सबसे पहले इसकी समताप की समझना बहुत ज़री है तो इंटरव्यू की सारी क्लासिस हमारे एप पर अभी चल रही है पीजी आयरवेद प्रियोजनव हमारा एप है जिसको आप प्लेस्टोर पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और आपको वहां पर यह सारी पीडियेफ्स जो मैं आपको अभी पढ़ा रही हूं यह सारी एवलेबल हो जाएंगे चलिए शुरू करते हैं तो आमवात जो है आयरवेदा में बहुत जादा इंपोर्टेंट कहीं तो बहुत जादा प्रब्लम होती है लोगों को और आयरवेद में आयरवेद ही एक मात्र ट्रिटमेंट होता है क्योंकि modern science में इसके पास पेंकिलर होती है और कुछ नहीं होता है तो आमवात होता कैसे एक्जामीनर आप आप से पूछेगा आमवात की परिभाशा वताइए ऐसा तो नहीं पूछेगा लेकिन फिर्वी मैंने टॉपिक को कंप्लीट करने के लिए आपको यहां पर डेफिनेशन लिख दी है आप चाहे तो याद करके सुना सकते हैं मैं आपसे इस क्लास में प्रक्टिकल बात करू तो आमवात होता कैसे है आमवात वैसे दो शब्दों से मिलके बना है एक आम और एक वात इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पे जो आम है इसी का सारा लेना देना है आमवात में तो आमवात दो शब्दों से मिलके बना होता है एक आम होता है और एक वात होता है ठीक है तो जो आम होता है, मैंने आपको पहले ही बोला कि मैं आपको लिखाने के परपस से यहां पे नहीं पढ़ा रही हूँ, किस परपस से पढ़ा रही हूँ, आपको चीजे समझ में आना चाहिए, है ना, तो आम वात में आम है, आम क्या होता है, जो आम होता है, सिमिलर हमारी कफ के समान होता है है ना मैं आपको यह बताना चाहरी हो यहां पर कि आम वाद इस्पेशली जुएंट्स में ही क्यों होता है ना उसी की समप्रापती पढ़ रहे हम तो आम में इस्पेशली जो आम हैं कफ के समान गुर्धरमी होता है ठीक है जब भी हमारी बॉडी में आम बनता है तो मत कफ का प्रकॉप जादातर हो जाता है तो इसकी समप्रापती देख लेते भी होता क्या है और आप जानते हैं जब भी हमारे शरीर में अगनी मांध होता है तो हम जो आहार खाते हैं वो पच नहीं पाता है या आधा पचारा जाता है तो यह क्या करता है हमारे शरीर में आम का प्रोडक्शन करता है तो अगनी मांध से क्या होगा आम का प्रोडक्शन होगा और आप जानते हैं आम जितने भी गुर होते हैं कफ के समानधर्मी होते हैं तो कफ का स्थान क्या होता है हमारे शरीर में इसी लिए आमवात जो है जोएंट्स पर होता है क्यों कि आम में कफ होता है और कफ का ही सुहाव होता है कि सिलेश्म स्थानों पर जाकर रुक जाए शिलेश्म स्थानों पर जाकर ही अपना स्थान संशय करता है कैसे वायू वही आपने शारंग दरिक पड़ा होगा पित्तम पंगु कफ़ा पंगु पंगुमल धात्वा वायूना यत्र नीयंते तत्र गशन्ती मेगवद तो जो वायू है इस आम को कहा ले जाता है सुलेश में स्थानों की और ले जाता है और वहाँ पर इस्थान संश्य हो जाता है जहां भी खावय गुन ने मिलेगा इस्थान संशय हो जाएगा उसके बाद क्या होता है आमवात के लक्षन होते हैं तो देखिए आपने समझा क्या कि हमने कोई भी निदान सेवन किया उससे क्या हुआ अगनी मांध हुआ अगनी मांध होगा तो आम का प्रोडक्शन होगा आम का production होगा आम जो है कफ के समान धर्मी होता है कफ इस आम को वायू जो है कहां ले जाएगा कफ इस थानों पर ले जाएगा और वहाँ पर आमवाद के लक्षन कुद पन्न करेगा अब हम इसके लक्षण देखेंगे तो हमको बिल्कु संप्राप्ती से मिलते जलते लक्षन मिलेंगे क्या होते हैं अंग मर्दो इस लोक याद कर ले ना बहुत आदा इंपोर्टन्ट है क्योंकि आमवाद संधीवाद पक्षा घाथ के चिकिसा सुत्र आपको टिप आफ्टंग रटे होना चाहिए एक्जामीनर पूछेगा तो क्या है अंग मर्दो अरुची त्रशना आलस्यम गर्वं ज्वरह अपाका सुनतम अंगानाम आमवातस से लक्षन तो क्या हो रहा है अमाशे में आश्रित हो रहा है ये कफ संधियों में हो रहा है जब आमाशे में आश्रित होता है इसी कारण से हमको अभी पाप के लक्षन मिलते हैं अरूची के लक्षन मिलते हैं क्योंकि यही पर तो हमारा भोजन डाइजेस्ट हो रहा है ना इसलिए आमबात में ये लक्षन हमको प्रायर्टी से मिलते हैं या तो ऐसा कहें कि इसी कारण से संप्राप्ती उत्यपन हुई और लक्षन भी इसी कारण से उत्पन हो रहा है तो अरूची रहे तो आजब हो मिलेंगी धीके आप आपके खना नहीं प्ठेके जुनता आंगा नाम एकEhétais मैं क्या होगा स्वेलिंग होतीए ौतीए क्यों की कफ जो है आम जो है शलेश में तानों पर पहुंच जाता वहां पहुंच आपकापी हमारा जयों क्या है क्या है छेशा को समझ्ता treatment को समझना थोड़ा सा मैंने modern का लिखा हुआ है modern का उतना जादा आपको समझना नहीं बस थोड़ा सा ही देखना है कि modern में इसको हम rheumatoid arthritis से correlate कर सकते हैं especially यह जो होता है small joints से शुरू होता है especially small joints में ही रहता है कभी-कभी इसमें largest joint का भी involvement हो जाता है अगर इसमें बात करें causes क्या हो सकते modern में तो बड़े simple causes भी simple क्या है पता ही नहीं है cause का unknown होता है family history भी रहती है नजने निक होता है तो यह सारे इसके कारण रहते है modern का class नहीं है नहीं तो modern में अगर इसी class में 12th class में complete होगा स्था स्धान पर बात करते हैं जस्धान त हमारा लंगनम स्वेद्धनम तिकतं ये आपको इस्लोक याद करना है आमवाद पूछे fer चिकिस्षा सिध्धान ना पूछे ऐसा हो ही नहीं सकता चिकिस्षा सिध्धान पूछेगा चक्रदत्त का इश्लोख है लंगनम स्वेदनम तिक्तम दीपनानी का तुमिचा विरेचनम इसने पानम वश्टेश्च आम मारोते सेंधव आधी अनुवासिस्य शारवस्ती प्रसस तो यह पूरा चिकिस्षा सिध्धान ने आपको एक्स्प्लेइन करने वाली हूँ आगे जाके अगली जो नेक्स क्लासे सोगी आजी क्लास में हम दो चीजों पर चर्चा करेंगे लंगन और स्वेदन तो यह जो टॉपिक है रक्टर आरके सरका पीएजडी का टॉपिक है वो पूरा इसी चिकिस्षा सुत्र पर काम कर रहे हैं यहना पहले लंगन कराते स्वेदन डीपन कराते उसके बार दिरेच जनिस ने पान यह सारा चिकिस्षा सिध्धान एक के बाद एक एप्लाई करते पेशन पर ठीके तो सबसे पहले देखते हैं लंगन का क्या महत्व है आमवात में हम जो लंगन कराते हैं उसका महत्व क्या होता है तो आप सभी लोग जानते हैं या फिर हम बहुत सारे रिसर्च पेपर से मैंने इसको कंपाइल करके बनाया हुआ है आमवात को हम स्पेशली रसवह शोतोजन्न व्यादी मान सकते हैं और आमाशय उत्थ यह आप जानते हैं कि जितने भी रसज विकार होते हैं रस प्रदोशज विकार में आपने चिक्सा पढ़ा होगा क्या पढ़ा होगा रसज विकारों में लंगन कराना चाहिए क्योंकि जो रसज विकार हैं वो बहुत ज्यादा कफ के समीव होते हैं और आमाशय उत्थ व्यादी में भी आपने चरख चिकिस्था इस्थान में पड़ा है कि जितनी भी आमाशय उत्थ व्यादी हैं उनमें एक रामवाल ट्रीटमेंट होता है लंगन तो रसज विकार चाहे आमाशे उत्थ विकारो इनमें लंगन बहुत जादा इंपोर्टेंट होता है अब इसका लंगन का महत्तो क्या होता है तो देखिए मैंने सब कुछ लिखा है आप यहां से पढ़ सकते मैं आपको प्र लंगन किया मतलब आपने कुछ नहीं खाया इसका मतलब यह हुआ कि आपकी अगनी अभी फ्री है तो वो दीप्थ होती जाएगी क्यों दीप्थ होती जाएगी जी आप उसके उपर कोई वर्डर नहीं पड़ रहा तो लंगन करने से जो अमाशयूत्थ अगनी है वो तो जो आपकी बॉडी में आम बना था जिसने आम वात उत्पन्न किया था उस आम को पचाएगी आम को पचाएगी साती साथ जो आम इधर उधर शोतो अवरोध कर दिया था उस शोतो अवरोध को भी हटाती है तो लंगन क्या कर रहा है अगनी को दीप्त करेगा आम को करता है लंगन देखते हैं क्या करता है ड्यूरिंग लंगन कंप्लीट फास्टिंग और लाइड दाइट फुडिस नॉट एबलेबल पॉर डाइजेशन अगनी मेटाबोलाइज द अम आम एंड साम दोशास एंड रिजल्टिंग इन अगनी दीपन एंड आम पाचल दोनों का कीसे काम करता है अभी तो हमने देखा कम कर रहा है और सु एडन कीसे काम करता है तो आचारे चरक के सुठरिस्थानमे32 नमबर के चप्टर में स्चाड उपक्रम पढ़ा है शड़क्रम में कौन कौन सी चीज आते हैं में स्वेधन भी आता है स्वेधन का इस्पेशली कर्म क्या होता है इस्पेशली हमको आम बात में ही तो मिल रहा है इस्पेशली हमको आम बात में ही तो मिल रहा है इसमें स्वेधन में गुण क्या होते हैं इसकी प्रॉपर्टी आपको देखना पड़ेगा पहले इसमें उश्न होता है तीक्षन, सर, इसनिक, रुक्ष, सुक्षन ये सारे गुण किसमें होते हैं स्वेधन द्रव्यों में होते हैं तो जब भी हम स्वेदन करते हैं, इन उच्ण तीष्ण गुनों के कारण ये क्या करता है? आम को पचाता है। आम को पचाएगा, इस्तंबता को हरेगा, और सोतो-रोदु को हराएगा और इस कारण से ये स्वेदन हम एपलाई करते हैं आम बात के पेशन में। तो आजी क्लास में मैंने आपको इस नेहन और स्वेधन का एफेक्ट पढ़ाया आमवाद की हमने पूरी संप्राप्ति देगी किस तरीके से आमवाद उत्पन होता है अगर आपको समझ आ रही है अच्छा लग रहा है तो एक बार मुझे कमेंट करके जरूर बता दीजेगा क कि आपके इंटर्वीw के परपस से इनफ है की नहीं है अगली क्लास में क्या क्या क्योंकि एक क्वरास मैंने और स्पैले शूरू अकर कर्मा ट्रीटमेंट है वो कैसे एफेक्ट करता है उस पर कैसे उसका मोड़ा फ्रेक्शन रहता है और अगली क्लास में तीन प्रॉसेस और पड़ेंगे साथ में उसके हम योग भी देख लेंगे कौन-कौन से योग दिये जाते हैं क्लीनिकली आठ दस योग याद कर लेंगे तो आपका इंटर्व्यू के परपस से पूरा आमबात कंप्रीट हो जाएगा वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक जरूर करिएगा शेयर और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करिएगा और मुझे जरूर बताइएगा कि आपको कंटीनुए टॉपिक प कर मेरी तोका खी ह nieuौग।